Hello everyone, Shivshakti channel में आप सबका स्वागत है। आ, सबसे पहले आप सभी को होली की बहुत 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 शुभकामनाएँ। अच्छे से होली बनाइए, खुशी के साथ होली मनाइए, सेफ्टी के साथ होली बनाइए, ठीक है। आज के दिन किसी से कोई नाराज़गी नहीं, कोई दुश्मनी नहीं, कोई भी आ, बुराई नहीं, ठीक है। जितना आप दूसरों को लव देंगे सामने वाला भी आपको लव ही देगा, ठीक है। आप दूसरों को हेट देंगे तो सामने वाला भी हेट देगा। तो सबसे पहले आप ही बदल जाइए, सामने वाला खुद ब खुद बदल जाएगा, ठीक है। तो इस होली पर आपको नाराज़ नहीं होना है, परेशान नहीं होना है, खुलकर खुशी के साथ होली बनाना है, ठीक है। मेरी ब्लेसिंग्स आप लोगों के साथ है, हमेशा रहेगी, ठीक है। तो हम बात कर लेते हैं, आज फुल मून है और ये जो फुल मून है ये वार्म फुल मून है, ठीक है। आप लोग देख रहे होंगे नेचर में अचानक से इतना तेज़ी से परिवर्तन आया है जो कि कभी आपने नहीं देखा होगा, ठीक है। इस टाइम में ना तो पंखे चलते हैं ना ही एसी चलती है। पंखे चल भी जाते हैं होली के टाइम में, बट इस टाइम का जो मौसम है, आज जो चेंजेस आप देख रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि एसी चलाने की नौबत आ जाएगी, ठीक है। और आ भी गई है, ठीक है। हमारे यहाँ तो स्टार्ट हो चुका है, इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही है, एकदम से मौसम चेंज हो गया है। तो जैसे मौसम में चेंज आप देख रहे हैं बहुत तेज़ी से हो रहा है, वैसे ही इस टाइम Twin flames की लाइफ में भी बहुत तेज़ी से परिवर्तन आ रहे हैं। जो लोग अभी तक बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी को फेस कर रहे थे, बहुत ही ज़्यादा निगेटिव एनर्जीज़ को अपने आसपास फील कर पा रहे थे, ठीक है, इमोशनली, मेंटली और फिज़िकली बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस थे, वो लोग अब बैलेंस में आ रहे हैं, ठीक है। और ये जो वार्म फुल मून है ये रिप्रेजेंट करता है न्यू बिगनिंग को, ठीक है, चेंजेस को। और आप देख भी रहे हैं जिस तरीके से आपकी लाइफ में चेंजेस आ रहे हैं और आगे भी अब आप चेंजेस को देखते जाएंगे नेक्स्ट फुल मून तक। तो ये जो फुल मून है इस टाइम रिलीजिंग तो होगी, आपकी निगेटिविटी सरफेस होगी, बहुत ज़्यादा रिलीज़ होगी निगेटिविटी। इससे आपको डरना नहीं है क्योंकि जब भी फुल मून न्यू मून आता है आपकी निगेटिविटी सरफेस होती है और सरफेस पर आकर रिलीज़ होती है, ठीक है। इस टाइम बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन की साइकिक एबिलिटीज़, ठीक है, स्पिरिचुअल एनर्जीज़ जो हैं बहुत ज़्यादा एम्पलीफाई होंगी, बहुत ज़्यादा, ठीक है। इस टाइम बहुत बड़ा चेंजेस आएगा आपकी लाइफ में, जिस तरीके से मुझे साइन मिल रहे हैं या मैं जो फील कर पा रही हूँ, ठीक है। और जो भी डीएफ और डीएम है, इन दोनों की लाइफ में बहुत बड़ा इफ़ेक्ट पड़ेगा इस वार्म फुल मून का, ठीक है। जैसे कि आप लोग जानते हैं जब गर्मी स्टार्ट होती है, ठीक है, एकदम पीक पर आ जाती है, ठंड होती है वो भी पीक पर आती है, ठीक है। नवंबर दिसंबर होता है, ठंड बिल्कुल पीक पर होती है। फिर एक टाइम आता है कि ठंड का जो ग्राफ होता है वो गिरने लगता है, ठीक है, और गर्मी का जो ग्राफ होता है वो हाई होने लगता है। ऐसे ही जब तक आपके अंदर निगेटिविटी रहती है वो पीक पर आती है न्यू मून और फुल मून पर, ठीक है। जैसे ही जैसे आपके अंदर से निगेटिविटी कम होती जाती है, आप मेंटली, फिजिकली, इमोशनली बैलेंस होते जाते हो। आपका जो निगेटिविटी का ग्राफ है वो डाउन होने लगता है और जो पॉजिटिविटी का ग्राफ है वो हाई होने लगता है। बट अगर आप अपने अंदर की निगेटिविटी को रिलीज़ नहीं करेंगे, जब तक जब तक अपने आप पर ऑब्जर्वेशन में नहीं रखेंगे, जब तक आप खुद को ऑब्जर्वेशन में नहीं रखेंगे, आप समझ नहीं पाएंगे आपके अंदर कौन सा इशू है। बट जैसे जैसे आप इस जर्नी में आगे बढ़ते जाते हो, आपको समझ में आता जाता है कि आपके अंदर ये ये इशू है, आप उसको हील करते जाते हो, ठीक है। जैसे जैसे आप अपने इशू और ब्लॉकेजेस हील करते जाते हो, आपकी जो निगेटिविटी का ग्राफ है वो डाउन होने लगता है और जो पॉजिटिविटी का ग्राफ है वो हाई होने लगता है, ठीक है। बट एक टाइम ऐसा आता है जब न्यू मून और फुल मून आता है, आपकी अंदर की जो बहुत ही निगेटिव एनर्जी है जो भरी हुई है वो सरफेस होती है, एकदम पीक पर आती है। बट जब वो रिलीज़ होता हो जाती है तो आप धीरे धीरे आप बैलेंस होने लगते हो। आपको आ, बहुत ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा आप कंफर्टेबल फील करने लगते हो। बट जब तक आपके अंदर निगेटिविटी भरी रहती है, आप बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं करते हो। और इस टाइम जो वार्म फुल मून आया आपके अंदर एकदम से चेंज लाएगा, वो भी पॉजिटिव चेंज लाएगा। अभी तक आप लोग जनवरी से जनवरी में, फरवरी में बहुत ज़्यादा निगेटिविटी को देख रहे थे, लड़ाई झगड़े, ठीक है, आपके आप बहुत ज़्यादा इमोशनली इम्बैलेंस थे, मेंटली इम्बैलेंस थे, फिजिकली बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस थे। बट अब आप देखेंगे कि आप मेंटली बैलेंस हो रहे हो, फिजिकली बैलेंस हो रहे हो, ठीक है, और इमोशनली बैलेंस हो रहे हो, ठीक है, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है। ये सब चीज़ें आप धीरे धीरे आगे देखते जाओगे इस वार्म फुल मून के बाद, ठीक है। और इसका इफेक्ट सिर्फ आप पर नहीं, आपके काउंटर पार्ट पे भी पड़ता है। आपको लगता है कि आप उनसे डिस्कनेक्ट हैं, ठीक है, कांटेक्ट में नहीं है, उन पर इफ़ेक्ट पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है, हंड्रेड परसेंट उनके ऊपर भी इफ़ेक्ट पड़ता है। बट आप उसको तभी समझ पाएंगी दूर रहकर जब आपके अंदर चेंज आएगा। अगर आपके अंदर चेंज नहीं आ रहा है तो उनके अंदर भी चेंज नहीं आएंगे। अगर आपके अंदर चेंज आ रहा है तो आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए। जब आप चेंज हो रही हैं, ठीक है, आपके अंदर पॉजिटिविटी आ रही है, निगेटिविटी रिलीज़ हो रही है, तो उधर भी निगेटिविटी रिलीज़ हो रही है और पॉजिटिविटी उनके उधर भी आ रही है, ठीक है। बिना कांटेक्ट भी आप समझ सकती हैं कि आपके काउंटर पार्ट हील हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं।
तो ये बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव साइन होते हैं जब आप धीरे धीरे हील होने लगते हो। इस टाइम आपके जो पास्ट की जितनी भी निगेटिविटी होगी वो क्लियर होगी, वो रिलीज़ होगी, ठीक है। आप इस टाइम ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव रहोगे, ज़्यादा से ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में रहोगे, ठीक है। आप इस टाइम खुद पर फोकस कर पाओगे, खुद पर ध्यान रख पाओगे, खुद का ध्यान रख पाओगे और खुद पर ही आ, खुद को पहचान पाओगे। मतलब खुद के अंदर जो भी आपके अंदर जो भी इशू हैं, अभी तक आप नहीं जान पा रहे थे या समझ नहीं पा रहे थे कि क्या इशू होते हैं, क्या ब्लॉकेज होते हैं, उनमें आपको क्लैरिटी मिलेगी इस वार्म फुल मून के बाद, ठीक है। और ये जब भी देखिए फुल मून आता है तो हमारे अंदर की नेगेटिविटी रिलीज़ होती है, ठीक है। बट जब न्यू मून आता है तो हमारे अंदर के इंटेंशन जो होते हैं वो सेट होते हैं कि हमें अब क्या करना है, कैसे करना है, क्या इशू है हमारे, क्या ब्लॉकेज हैं, ये सब हमें क्लियर होने लगता है, इसको लेकर हमें क्लैरिटी मिलने लगती है, ठीक है। और ये जो वार्म फुल मून है, very emotional warm full moon है। आपको अगर इमोशनली आप बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस है तो आपकी इस टाइम रोकर निगेटिविटी रिलीज़ हो सकती है, ठीक है। आप इस टाइम बहुत ज़्यादा सैड हो सकते हो या आपको बहुत तेज़ी से एकदम गुस्सा आ सकता है। अगर ऐसा हो रहा है तो आप समझ जाइए इस टाइम आपकी निगेटिविटी रिलीज़ हो रही है, ठीक है। और रोना अगर आपको आता है तो रो लीजिएगा, जितना भी रोना आए आपको, ठीक है, क्योंकि रोने से जो हमारे अंदर की निगेटिविटी है वो सारी रिलीज़ हो जाती है और इस टाइम बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन को रोना भी आ सकता है, ठीक है। इसको आप पॉजिटिविटी में लीजिएगा। अगर रोना आ जाए तो समझ जाइएगा कि आपके अंदर की निगेटिविटी रिलीज़ हो रही है। यहाँ पे डरना नहीं है कि मैं क्यों रो रही हूँ, मुझे क्यों रोना आ रहा है बिना बात के, ठीक है। अगर कोई वजह नहीं है और आपको बिना बात के रोना आ रहा है तो समझ जाइए आपके अंदर की जो भी निगेटिविटी भरी हुई है वो आंसुओं के द्वारा बाहर निकल रही है, ठीक है। और कुछ लोगों को एकदम से इतनी ज़्यादा हैप्पीनेस फील होगी, इतनी ज़्यादा इनर पीस फील होगी, आ, आप खुद नहीं समझ पाएंगे कि मेरे अंदर अभी तक इतनी ज़्यादा निगेटिविटी चल रही थी, इतनी ज़्यादा मैं निगेटिविटी से डील कर रही थी, बट अब एकदम से मेरे अंदर पॉजिटिविटी आ गई है। इस वार्म फुल का आपको पॉजिटिव इफ़ेक्ट क्या पड़ेगा वो मैं आपको बता देती हूँ। इस टाइम आप छोटी छोटी बातों पर ट्रिगर हो सकते हैं, आपको छोटी छोटी बातों बातों पर ट्रिगर मिलेगा, बट क्या होगा, आप तुरंत ट्रिगर होके एकदम बैलेंस हो जाओगे। आप सोचोगे कि अभी तो मैं एकदम से इम्बैलेंस थी और एकदम बैलेंस हो गई, ठीक है। तो ये वार्म फुल मून के बाद आप देखेंगे कि आपको ट्रिगर तो मिल रहा है पर आप तुरंत बैलेंस भी होते जा रहे हो, ठीक है। आप एकदम से सैड की एनर्जी में आ जाओगे, आप सोचोगे मैं उदास क्यों हो रही हूँ, बट एकदम से आप पीस वाली एनर्जी में भी आ जाओगे।
आपको एकदम से गुस्सा आएगा बहुत तेज़ी से, फिर एकदम से आपका गुस्सा शांत भी हो जाएगा, ठीक है। आपका एकदम से लड़ाई करने का मन करेगा, बट एकदम से आप शांत हो जाओगे, ठीक है। फिर आप दो मिनट में सोचने लगोगे नहीं मुझे नहीं लड़ना है, ठीक है, मुझे कुछ भी अब गलत नहीं करना है। मतलब अब आप खुद को बैलेंस करना आ, समझ जाओगे कि कैसे खुद को बैलेंस करना है, कैसे खुद को, खुद की एनर्जी को बैलेंस करना है, अपने inner D M D M balance कैसे करना है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छे से आपको अब आ जाएगा कि मैं कैसे बैलेंस रहूँ, कैसे अपनी एनर्जी को बैलेंस करना है, कैसे खुद की निगेटिविटी को रिलीज़ करना है, कैसे पॉजिटिव रहना है। ये सब पॉजिटिव चेंज अब आप आगे देखोगे अपनी जर्नी में। तो ये वार्म फुल मून के बाद आपके अंदर बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव चेंजेस देखने को मिलेंगे। आपके काउंटर पार्ट की लाइफ में भी पॉजिटिव चेंजेस आएंगे। और यहाँ पर कुछ डिवाइन फेमिनाइन के साथ ऐसा भी हो सकता है, ये कुछ ही डिवाइन फेमिनाइन के साथ है, ठीक है, आ, कि आपके कार्मिक आपको कांटेक्ट करें, ठीक है, क्योंकि मुझे कार्मिक की एनर्जी भी बीच-बीच में लग रही है कि मिसिंग एनर्जी है, वो आपको कांटेक्ट कर सकते हैं, इस टाइम आपसे बात कर सकते हैं, बट ये आपकी चॉइस है आपको किधर जाना है। मैं अगर आपको एडवाइस दूं तो देखिए, कार्मिक हमेशा रूप बदलते रहते हैं, कभी बहुत अच्छे बन जाते हैं, कभी बहुत बुरे बन जाते हैं, ठीक है। आप उस दर्द को पहले भी झेल चुकी हैं, ठीक है, आप कार्मिक को भी फेस कर चुकी हैं, तो मुझे पता है आप में से कोई भी डिवाइन फेमिनाइन कार्मिक की लाइफ, कार्मिक को तो अपनी लाइफ में एंटर नहीं होने देगी, ठीक है। तो आगे हो सकता है आपके कार्मिक भी आपको इस टाइम कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और ऐसा नहीं हो सकता कि आप जाएंगी उस रिलेशनशिप में, पर आपका कार्मिक पार्टनर जो है वो आपको फोर्स कर सकता है रिले-, रिलेशनशिप के लिए, या कोई प्रपोज़ल मिल सकता है उनकी तरफ से, तो आपको वहाँ पे आ, कोई भी गलत स्टेप नहीं उठाना है और ना ही आपको जाना है, ठीक है। आगे अब आपकी मर्ज़ी है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो बहुत से डिवाइन फेमिनाइन के आ, जो कार्मिक पार्टनर हैं, डिवाइन मैस्कुलाइन के लाइफ की जो कार्मिक पार्टनर है वो एंटर हो सकती हैं आपकी लाइफ में, ठीक है। तो ये थी आज की वार्म फुल मून पर वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।